किचन में मौजूद ये छह चीज़ें अगर आप आज से ही इस्तेमाल करना शुरू कर दें तो आपको शरीर के हर तरह के दर्द से छुटकारा मिलेगा। चाहे आपको घुटने का दर्द हो, कहीं पर मोच आ जाए, कमर में दर्द हो, कंधे में दर्द हो, सर दर्द हो, गले में दिक्कत हो, पसलियों में दर्द हो, मतलब शरीर का किसी भी तरह का दर्द है, उसमें आपको इन छह चीज़ों से बहुत ही आराम मिलेगा। इन छह चीज़ों के साथ मिलकर के हम बनाएंगे एक ऐसा बाम जो कि होममेड होगा और आपको हर तरह के दर्द से छुटकारा देगा। कैसे बनाना है, किस तरीके से किन किन चीज़ों का इस्तेमाल करना है, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं आपकी होस्ट एंड दोस्त मधु आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ आपके किचन में अवेलेबल छः चीज़ों के बारे में जो कि आपको हर तरह के दर्द से छुटकारा दिलाएंगी। सबसे पहले हम बात करेंगे अजवाइन के बारे में। आप सोचेंगे बड़ी जल्दी जल्दी बता रहे हैं, बताते हैं। पहली चीज़ है अजवाइन, दूसरी चीज़ है पुदीना, तीसरी चीज़ है कपूर, चौथी चीज़ है नीलगिरी जिसे लिप्टिस भी बोला जाता है। ज़्यादातर घरों में, घर के आसपास, सड़क के आसपास आपको आसानी से मिल जाता है। अगली चीज़ है लौंग और उससे अगली चीज़ है वो है यहाँ पर पेट्रोलियम जेली या फिर गाय का घी। इन दोनों में से कोई एक चीज़ आप इस्तेमाल कर सकते हैं। कैसे करना है चलिए बताते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगी कि इस वीडियो को ध्यान से ज़रूर देखिएगा और आपको अच्छी लगे तो लाइक करना और सभी के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। सबसे पहले अब हम बात करेंगे कि अगर आपको कहीं पर भी सूजन आ रही है, चाहे वो घुटने की सूजन हो, कंधे के दर्द की सूजन हो, गर्दन में दर्द हो, या अचानक से जो मोच आ जाती है उसका दर्द या सूजन की दिक्कत हो, कलाई में आपके जैसे चोट आ जाती है, मोच आ जाती है उसकी सूजन हो, यानी कि शरीर के किसी भी जोड़ में दर्द हो या सूजन हो, सर में दर्द हो या गले में कफ इकट्ठा हो गया हो जिससे आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है, खांसी बहुत आ रही है, नाक बहुत ज़्यादा बह रही हो, या फिर आपकी पसलियों में दर्द हो। खासकर छोटे बच्चों को होता है ये दिक्कत कि जब उनके शरीर में कफ इकट्ठा हो जाता है तो उनके पेट में, पसलियों में दर्द हो जाता है। बार-बार खांसी आने की वजह से भी पसलियों में दर्द और सूजन हो जाती है, जिसकी वजह से आपको समस्या होने लगती है। तो इन सारी समस्याओं में आज का ये होममेड जो बाम है ये आपको बेहद लाभ देगा। कैसे बनाना है अभी बताएंगे आपको, लेकिन उससे पहले बता दें कि अगर आपको इसका इस्तेमाल करना है तो कुछ विशेष बातों का हमेशा ध्यान रखना होगा, जो कि एक-एक करके हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं। तो जो सबसे पहली चीज़ है वो है अजवाइन। इसी का सत मिलता है, किसी भी आयुर्वेदिक स्टोर पर आपको मिल जाएगा। आपको बोलना है अजवाइन का सत चाहिए हमें, आपने लेना है 20 ग्राम की मात्रा में इसको। इसके अलावा वहीं उसी शॉप पर आपको मिल जाएगा यहाँ पर पुदीने का सत, ये भी बहुत आसानी से सभी आयुर्वेदिक स्टोर पर मिल जाता है। तो आपने 20 ग्राम की मात्रा में लेना है पुदीने का सत। वहीं से आपने 20 ग्राम की मात्रा में लौंग का तेल लेना है, जो कि बहुत आराम से सब, सभी जगह सभी आयुर्वेदिक स्टोर पर मिल जाता है।
अगली जो चीज़ है वो है 20 ग्राम की मात्रा में आपने कपूर लेना है। ये सारी चीज़ें आपने 20-20 ग्राम की मात्रा में लेनी है। अगला है 20 ग्राम की मात्रा में नीलगिरी का तेल लेना है, जिसे लिप्टिस का तेल भी कहा जाता है। बहुत आसानी से ये भी आपको मिल जाएगा। तो इन पांचों चीज़ों को आपने लेना है। क्या क्या है? अजवाइन का सत लेना है, पुदीने का सत लेना है आपने, साथ में आपको कपूर का इस्तेमाल करना है, नीलगिरी का तेल लेना है, लौंग का तेल लेना है। इन सारी चीज़ों को आपने एक कांच का सूखा जार लेना है बिल्कुल, और कांच का जार भी ऐसा हो जिसका ढक्कन ना ऐसा हो जिसपे चूड़ी लगती हो, यानी कि अच्छे से एयर टाइट हो जाता हो, ऐसे डब्बे की ज़रूरत आपको यहाँ पर पड़ेगी। इन सारी चीज़ों को, यानी कि ये जो पांच चीज़ें हैं, आपने उसके अंदर डाल देना है कांच के जार के अंदर। ध्यान रखना है एकदम सूखा और एकदम साफ जार होना चाहिए। तो इन सारी चीज़ों को जब कांच के जार में आप डालेंगे तो ढक्कन को अच्छे से टाइट कर दें और अच्छे से हिलाएं, खूब बढ़िया तरीके से पाँच सात मिनट के लिए आप हिलाएंगे और हिलाने के बाद आधे घंटे के लिए एक साइड रख दीजिएगा। थोड़ी देर के बाद आपको एक चमत्कार दिखाई देगा कि जितनी भी चीज़ें हैं ये ऑयल में परिवर्तित हो जाती हैं, इनका ऑयल बन जाता है, सारी अपने साथ में रिएक्ट करती हैं और वो ऑयल बन जाता है। अब ये जो ऑयल बना है, आधे घंटे के बाद ढक्कन को खोलना है, इसके अंदर आपने 100 ग्राम की मात्रा के अंदर मिला देनी है या तो पेट्रोलियम जेली या फिर गाय का घी, दोनों में से कोई भी एक चीज़ मिला सकते हैं। हालांकि देसी गाय का घी मिलना बहुत मुश्किल होता है, अगर आपको मिल जाता है तो बहुत ही बढ़िया है, नहीं मिल पाता है तो पेट्रोलियम जेली बहुत आसानी से सब जगह मिल जाती है, वो आपने 100 ग्राम की मात्रा में इसके अंदर मिला देनी है। अब एक लकड़ी की चम्मच या कोई लकड़ी की डंडी वगैरह ले लीजिएगा, उससे अच्छे से आपने इसको मिक्स कर देना है। ऐसा मिक्स करना है कि ये क्रीम के फॉर्म में आ जाता है, वो जो ऑयल था वो एक क्रीम के फॉर्म में आ जाता है। अब आपने क्या करना है, इसको अच्छे से मतलब स्टोर करना है ढक्कन लगा के, बिल्कुल भी इसको हवा नहीं लगनी चाहिए। जब भी आपको सर में दर्द हो, नज़ला खांसी जुकाम हो, गले में दर्द हो, कहीं सूजन हो या फिर मोच की वजह से दर्द हो, तो थोड़ा सा ये बाम आपने निकालना है और आपने हल्के हाथ से इसकी मसाज करनी है। यकीन मानिए आपको मात्र और मात्र 15 से 20 मिनट में गजब का आराम मिलेगा। और अगर सर दर्द भयंकर वाला हो रहा है तो ऐसे में भी ये बाम आपको बेहद लाभ देता है। और मार्केट में मिलने वाले जितने भी बाम हैं, हो सकता है उनमें से किसी ना किसी तरह का कोई ना कोई उसका साइड इफेक्ट हो, किसी से रैशेज हो जाते हों, कोई बहुत ज़्यादा जलन करता हो, लेकिन ऐसा इस बाम के साथ बिल्कुल नहीं है। आप इसे बच्चों की पसलियों पर भी लगा सकते हैं, उनके गले पर लगा सकते हैं, उनके सर पर लगा सकते हैं। इससे उनको कई सारी समस्याओं में काफ़ी लाभ मिलता है। याद रखने वाली और ध्यान देने वाली बात यह है कि इसे पानी नहीं लगना चाहिए बिल्कुल भी, और साथ में इसका जो ढक्कन है वो एकदम टाइट रहना चाहिए। आप इसे किसी ऐसी जगह पर रखें जहां छाया रहती हो, धूप ना आती हो। अगर बहुत ज़्यादा गर्मी है तो आप इसे फ्रिज में भी स्टोर कर सकते हैं। फ्रिज में स्टोर करते हैं तो एक बात का ध्यान रखें कि अगर पसलियों पर लगाना है, गले पे लगाना है तो थोड़ी देर पहले निकाल कर थोड़ी सी मात्रा में बाहर रख लीजिएगा। जब वो नॉर्मल टेम्परेचर का हो जाए तभी यूज़ करना है आपने।
और अगर आप बाहर रखते हैं या आपके आसपास में ऐसी जगह है जहाँ थोड़ा नॉर्मल सा मौसम रहता है, तो फिर आप इसे बाहर ही रखिएगा नॉर्मल टेम्परेचर पर। ये आपको बाम इतने लाभ देगा और इसका सबसे अच्छी बात है इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। अगर हम इसको स्टोर करने की बात करें तो ये जब तक ख़त्म नहीं होगा तब तक ख़राब नहीं होगा। बस आपने क्या करना है, इसको बिल्कुल भी पानी नहीं लगने देना, हवा नहीं लगने देनी है और जो ढक्कन है वो अच्छे से बंद रहना चाहिए। जो डब्बा आप इस्तेमाल करेंगे, कांच का जो जार इस्तेमाल करेंगे वो एकदम सूखा और साफ़ होना चाहिए। बस इन्हीं बातों का आपने ध्यान रखना है। ये होममेड बाम आपको कई सारी बीमारियों में लाभ देगा और बहुत अच्छे फ़ायदे देगा। तो आप इसे बनाइए, अपने घर पर यूज़ कीजिए। अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी आराम मिलता है या आप इसे यूज़ करते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। चलिए फिर मिलेंगे किसी नई जानकारी के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें और हंसते मुस्कुराते रहें। Stay healthy, stay happy, bye bye. नमस्कार।